Hi guys, welcome back to my channel. तो गाइस आज हम बनाने वाले हैं चिकन बिरयानी। तो चिकन बिरयानी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चिकन को साफ़ करके एकदम फ्रेश फ्रेश रखा हुआ है, आप देख सकते हैं। तो इसको मैंने पहले धुल कर रख लिया था। तो बिरयानी में छोंक लगाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पर दो कटे हुए बड़े प्याज, जिनको मैंने कट करके रख लिया हुआ है, आप देख सकते हैं। इसी के साथ मैंने यहाँ पर लिया है जीरा, थोड़ी सी मैंने ली है यहाँ पर दालचीनी और लौंग, इलायची। आप देख सकते हैं गाइस, यहाँ पर मैंने लौंग ली है, काली मिर्च ली है, इलायची ली है और थोड़ा सा यहाँ पे तेज पत्ता लिया है। और तेज पत्ते के साथ मैंने यहाँ पर ली है दो बड़ी हरी मिर्च, जिनको मैंने ऐसे बीच में से कट करके रख लिया है। तो यस, यहाँ पर सारे मसाले मैंने तैयार कर लिए हैं ऐसे ही। तो गाइस, इसी के साथ जो सबसे महत्वपूर्ण रोल होता है हमारा बिरयानी में, वो होता है सौंफ का। तो मैंने यहाँ पर सौंफ को पहले ही पीस के रख लिया था एक कटोरी में, आप देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है, हम डालेंगे चिकन में दही। तो यहाँ पर मैंने दो बड़े चम्मच दही डाले हैं इसमें। दही के साथ जो हमने यहाँ पर पेस्ट बनाकर रखा हुआ था, तो यस, ये हमने सौंफ का पेस्ट इसमें डाल दिया है। पेस्ट डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे कटी हुई हरी मिर्च। तो चलिए हम हरी मिर्च में इसमें डाल देते हैं। तो हरी मिर्च डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ी चम्मच पिसा हुआ धनिया। एक और डाला है मैंने, दो चम्मच डाले हैं। तो धनिया डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक भी मैंने इसमें डाल दिया है गाइस। नमक के साथ हम इसमें ऐड करेंगे नींबू। तो यहाँ पर मैं नींबू का रस इसमें निचोड़ लेती हूँ। तो यस, आप देख सकते हैं मैंने नींबू इसमें निचोड़ लिया है। तो ये सारी सामग्री डालने के बाद हमें इसको बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। तो यस, यहाँ पर मैंने इसको मिक्स कर दिया है। और जो आप मसाले देख रहे हैं, ये मसाले हमें इस चिकन में बहुत ही अच्छी तरीके से एकदम लपेट देना है, ताकि ये अलग-अलग ना दिखे और ये चिकन में अच्छी तरीके से लपट जाए। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें इसको कम से कम 20 से 25 मिनट के लिए ऐसे रख देना है। और 20-25 मिनट के बाद ही हम इसको छोंक लगाएंगे गाइस। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने पहले ही दो गिलास चावल को भिगो कर रख लिया था और ये मैंने लिए हैं बिरयानी वाले चावल।
तो यस, आप देख सकते हैं एकदम भीग कर फूल कर हो गई हैं तैयार। तो चलिए Biryani बनाना करते हैं शुरू। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, गैस की फ्लेम को हमें हाई फ्लेम पर रखना है। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक पतीला, हम इस पतीले में बनाएंगे और मैं डालूँगी इसमें एक बड़ा चम्मच तेल। तो यहाँ पर मैंने तेल इसमें डाल दिया है। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे कटा हुआ प्याज। तो चलिए मैं प्याज इसमें डाल देती हूँ गाइस। तो यहाँ पर मैंने जो आप देख सकते हैं तेल हमारा कितने अच्छे तरीके से गर्म हो चुका है और इसमें प्याज भुनने भी एकदम शुरू हो गए हैं। प्याज डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे बाकी के मसाले जो मैंने आपको पहले ही दिखाए थे प्लेट में। तो यहाँ पर मैंने सारे खड़े मसाले इसमें डाल दिए हैं। अब हम प्याज के साथ इन खड़े मसाले को अच्छे से एकदम भून लेंगे। तो यस, मैं यहाँ पर इसको भून लेती हूँ अच्छे से और मैंने इसमें ऐसे इसको अभी चला दिया है। अगर आपको लगता है कि तेल बहुत ही ज़्यादा गर्म है तो यहाँ पर आप जो गैस की फ्लेम है थोड़ी लो भी कर सकते हैं और फिर आप इसको लो फ्लेम पर ही पकाएं, वरना ये जल सकता है। तो हम यहाँ पर इन मसालों को दो से तीन मिनट के लिए छोड़ देंगे। दो से तीन मिनट बाद जब हम इसको चेक करेंगे तो हमारा मसाला कुछ ऐसा हो जाएगा गाइस। आप देख सकते हैं प्याज हमारे एकदम ब्राउन हो चुके हैं। यहाँ पर मैंने प्याज को थोड़ा सा बाहर निकाल लिया है, जिनको मैं Biryani के ऊपर से डालूंगी। तो यहाँ पर हम डालेंगे इसमें जो हमने पहले पेस्ट बना के रखा हुआ था Chicken का, जिसको मैंने पंद्रह बीस मिनट के लिए छोड़ दिया था गाइस। मैंने इस मसाले में डाल दिया है सारा Chicken का पेस्ट। अब मैं इन प्याज में इसको अच्छे से एकदम फ्राई करूँगी, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसको ऐसे ही भुनने के लिए इसको छोड़ दूँगी। अभी इसको मैं पहले चला लेती हूँ अच्छे से, ताकि अच्छे से एकदम भुन जाए इसमें। तो आप देख सकते हैं जो हमारा Chicken है एकदम भुनना हो चुका है शुरू। मैं इसको ढक दूँगी। हम इसको दस मिनट बाद चेक करेंगे गाइस। चलो दस मिनट हो चुकी है। दस मिनट बाद जब हम इसको चेक करेंगे तो हमारा Chicken कुछ ऐसा हो जाएगा। आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से फ्राई हो चुका है और इसमें सारे मसाले एकदम भुन चुके हैं, एकदम ऐसे लिपट चुके हैं Chicken में। और ये देखने में कितना यमी लग रहा है गाइस। तो यस, अभी हम इसमें डालेंगे ऊपर से थोड़ा सा नमक। तो यहाँ पर मैंने डाला है इसमें नमक थोड़ा सा। नमक डालने के बाद हम इसमें डालेंगे पानी। तो यहाँ पर हम डालेंगे इसमें दो गिलास पानी। तो यस, क्योंकि मैंने यहाँ पर क्या किया था, मैंने यहाँ पर एक गिलास चावल लिए थे, तो मैं उसी के साथ डालूंगी इसमें दो गिलास पानी। जिस चावल, जिस गिलास से आपने चावल को नापा था उसी गिलास से आपको पानी डालना है, ताकि आपको आइडिया रहे अच्छे से। एक गिलास मैंने डाल दिया था, दूसरा गिलास मैंने इसमें डाल दिया है। अब हम इसको ऐसे उबलने के लिए छोड़ देंगे।
मैं इसको ढक देती हूँ ताकि इसमें उबाल आ जाए। आप देख सकते हैं इसमें उबाल आ चुका है गाइस। और इसमें जो हमारा Chicken था कितने ही अच्छी तरीके से उबल चुका है, फ्राई हो चुका है। सारे मसाले एकदम भुन के फ्राई होके ऊपर आ चुके हैं, आप देख सकते हैं। जब हमारे इस पानी में एकदम उबाल आ जाएगा तो हम इसमें ऐड करेंगे चावल, जो हमने पहले से इसको पानी में भिगो कर रखा हुआ था, वो सारे के सारे चावल हम इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने सारे चावल डाल दिए हैं पानी में। मैं अब इसको अच्छे से चला लेती हूँ ताकि जो हमारे चावल हैं अच्छे से मिक्स हो जाए पानी में। तो चलिए मैं इसको चला देती हूँ। आप देख सकते हैं गाइस ये कितना ही यमी लग रहा है अब इसे देखने में। तो चलिए मैं इसको ढककर रख देती हूँ जब तक इसमें उबाल आएगा। तो हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे ढका हुआ। हम इसको 10 से 15 मिनट बाद चेक करेंगे तो हमारी Biryani कुछ ऐसी हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं हमारी Biryani में उबाल आ चुका है। तो यस, अब लेकिन अभी मुझे लग रहा है ये ना अभी थोड़ी कच्ची है, अब इसमें बहुत पानी है। मैं इसको दोबारा से ढक देती हूँ। तो 10 मिनट बाद हम फिर चेक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारी Biryani कुछ ऐसी हो गई है। अब इसमें पानी थोड़ा थोड़ा सा है, बाकी ऑलमोस्ट एकदम हमारी बन चुकी है Biryani. और चावल हमारे एकदम ऐसे मतलब कच्चे कच्चे नहीं दिख रहे हैं, एकदम अच्छे से हमारे जो चावल है उबल चुके हैं। और Biryani देखने में कितनी स्वादिष्ट लग रही है गाइस। तो यहाँ पर इसी के साथ जो बाकी का पानी था वो भी सारा भुन चुका है। अभी हमारी Biryani हो गई है बनकर एकदम तैयार। तो चलिए हम इसमें डाल देते हैं ऊपर से जो हमने प्याज पहले निकाला था। तो यहाँ पर मैंने ऊपर डाल दिया है भुना हुआ प्याज और इसी के साथ हम डालेंगे इसमें हरा धनिया, क्योंकि हरे धनिया से क्या होता है गाइस, Biryani में जो स्वाद होता है बहुत ही अच्छा आता है और खुशबू भी बहुत ही अच्छी आती है Biryani में। तो यहाँ पर जो Biryani में मैंने सब कुछ डाल दिया है और Biryani एकदम हो गई है बनकर तैयार हमारी। तो चलिए हम इसको सर्व करते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारी Biryani को निकाल लिया है एक प्लेट में और आप देख सकते हैं गाइस ये देखने में कितनी यमी लग रही है। होप आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो गाइस। आप भी अपने घर में ज़रूर ट्राई करें ये रेसिपी एक बार। तो यहाँ पर सारी मैंने Biryani निकाल ली है और Chicken तो मेरे मुंह में देखकर आ गया है पानी एकदम। तो होप गाइस आपको अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो चैनल लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ज़रूर बिल्कुल मत भूलना।